हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल success मंच में। तो आज हम लोग करने जा रहे हैं ऑडियो लेक्चर जो कि हिस्ट्री का हमारा चल रहा था। उसमें मैंने आपको बौद्ध धर्म का पार्ट वन, मतलब कि बहुत सारे क्वेश्चन हैं बौद्ध धर्म के ऊपर, तो उसका पार्ट वन हमने कर लिया था। आज मैं आपके सामने पार्ट टू लेकर आई हूँ और ये बौद्ध धर्म का कंप्लीट लेक्चर है। और जैसा कि आप लोगों ने टेलीग्राम चैनल और यूट्यूब पे देखा होगा, कम्युनिटी पे मैंने अपना शेड्यूल डाला है अगस्त पूरे मंथ में कि कौन-कौन सी वीडियोस अपलोड करूँगी। इसमें कुछ एड ऑन भी हो सकता है आने वाले रिसेंट टाइम में, जैसे जैसे वीडियो कंप्लीट होते जाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का पहला क्वेश्चन। तो ये जो कौन ऐसे प्रमुख मनुष्य थे जो बुद्ध के जीवन काल में ही संघ प्रमुख बनना चाहते थे, मतलब जब बौद्ध बुद्ध जीवित थे तो उनके ही जीवन काल में वो बौद्ध धर्म जो था, संघ था, उसके प्रमुख बनना चाहते थे। तो वो थे देवदत्त, जो कि बुद्ध के चचेरे भाई थे। आ, पहले वो उनका अनुयायी बने और फिर वह उनके विरोधी बन गए थे। वह बौद्ध संघ से बुद्ध को हटाकर स्वयं को संघ का प्रधान बनाना चाहते थे, बट उन्हें इसमें सफलता नहीं मिली और देवदत्त उसी दिन से संघ का प्रधान बनने की सोचने लगे थे जब वो पहले पहले सबसे पहले भिक्षु बने थे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं। तो गौतम बुद्ध ने अपनी मृत्यु के उपरांत बौद्ध संघ के नेतृत्व के लिए किसे चुना था? तो आप लोग जानते हैं कि गौतम बुद्ध ने मल्लों के सालवान वंश में विश्राम के दौरान अपनी मृत्यु से पूर्व बुद्ध ने भिक्षुओं को निकट बुलाकर धर्म उपदेश दिया था और कहा था, आनंद, शायद तुम ऐसा सोचो कि हमारे शास्ता शास्ता मतलब वो खुद अपने आप को बोल रहे हैं, चले गए हैं, अब वह हमारे शास्ता नहीं है। आनंद, ऐसा मत समझना, मैंने जो धर्म और विनय किए हैं मेरे बाद वे तुम्हारे शास्ता होंगे। तो इस कथन से ये स्पष्ट होता है कि उन्होंने बौद्ध संघ के नेतृत्व के लिए किसी को भी नामित नहीं किया है। तो ऑप्शन में अगर आएगा उपयुक्त में से कोई नहीं, तो आपको कोई नहीं लगाना है, क्योंकि उन्होंने किसी का नाम नहीं लिया था और उन्होंने अपने उपदेशों को जो कि धर्म और विनय थे उसको ही अपना मार्गदर्शक बनाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अष्टांग मार्ग की संकल्पना किसका एक अंग है? तो ये है धर्म चक्र प्रवर्तन सूत्र की विषय वस्तु का एक अंग है। इसे दुख निरोध गामिनी प्रतिपदा कहा जाता है और इसे ही मध्यमा प्रतिपदा या मध्यम मार्ग भी कहा जाता है और इसके आठ सोपान है, इसे अष्टांगिक मार्ग भी इसे ही कहा जाता है।
नेक्स्ट है, अगर बुद्ध के बारे में हम प्रॉपरली ध्यान दें तो उनके बारे में ये बिल्कुल कथन सत्य कहा जा सकता है कि वे कर्म में विश्वास करते थे, वे आत्मा का शरीर में परिवर्तन मानते थे, निर्वाण प्राप्ति में विश्वास रखते थे, लेकिन वो ईश्वर की सत्ता में विश्वास नहीं करते थे। तो ये चीज़ आप ध्यान रखेंगे कि वो ईश्वर को नहीं मानते थे, उसकी सत्ता में विश्वास नहीं करते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बौद्ध संघ में भिक्षुणी के रूप में स्त्रियों के प्रवेश की अनुमति बुद्ध द्वारा कहाँ पर दी गई थी, कौन से संघ में दी गई थी? तो ये दी गई थी वैशाली में, और आनंद के कहने पर ये दी गई थी। और सबसे पहली जो शामिल होने वाली बौद्ध संघ में स्त्री थी वो थी महाप्रजापति गौतमी, जो कि उनकी खुद की माँ थी। नेक्स्ट, त्रिपिटक क्या है अगर ये पूछा जाए तो ये है बुद्ध के उपनिषदों का संग्रह, जो कि बुद्ध की शिक्षाओं को संकलित करके तीन भागों में बांटा गया है। इन्हीं को त्रिपिटक कहते हैं। और तीनों पिटकों के नाम है विनय पिटक, जो कि संघ संबंधी नियम और आचार की शिक्षाएं हैं, सुत्त पिटक जिसमें धार्मिक सिद्धांत है, और अभिधम्म पिटक जो कि दार्शनिक सिद्धांत दिए गए हैं। तो ये क्वेश्चन बहुत आता है एग्जाम में त्रिपिटक के बारे में। अगर इसी को थोड़ा घुमा के पूछेंगे कि त्रिपिटक ग्रंथ किस धर्म से संबंधित है, तो ये बौद्ध धर्म से संबंधित है। अगर ये पूछ लिया जाए, जो मैंने अभी ऊपर डिटेल बताई है कि बौद्ध ग्रंथ में संघ जीवन के नियम कौन से ग्रंथ से प्राप्त होते हैं, तो ये विनय पिटक से प्राप्त होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस बौद्ध साहित्य में महात्मा बुद्ध के नैतिक और सिद्धांत संबंधित प्रवचन संकलित किए गए हैं, तो ये किए गए हैं सुत्त पिटक में। आ, प्राचीन जो भारत है वहाँ बौद्ध मठों में पवरन नामक समारोह आयोजित किया जाता था। तो ये क्या होता था? तो ये वर्षा ऋतु के दौरान मठों में प्रवास के समय भिक्षुओं द्वारा किए गए अपराधों की स्वीकारोक्ति का अवसर ये होता था, इसे कहते थे पवरन ना समारोह। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अशोकराम विहार अशोकाराम विहार किस स्थान पे स्थित था? तो ये था पाटलिपुत्र में। और बौद्ध ग्रंथ जो है महावंश के अनुसार मौर्य शासक अशोक ने पाटलिपुत्र में अशोकाराम विहार को निर्मित कराया था। इस विहार का निरीक्षण इंद्रगुप्त नामक थेर भिक्षु के निरीक्षण में हुआ था और तीसरी बौद्ध संगति भी अशोक के समय में ही हुई थी। नेक्स्ट, विश्व का सबसे ऊंचा कहा जाने वाला विश्व शांति स्तूप कहाँ पर है? तो ये है राजगीर, जो कि बिहार में स्थित है। ये राजगीर की पहाड़ियों पर विश्व शांति स्तूप है। वैशाली में जो शांति स्तूप है इसकी ऊंचाई अड़तीस मीटर है, बट ये चार सौ मीटर की ऊंचाई पर स्थित है। बुद्ध की अस्सी फुट प्रतिमा जो बोध गया में है वो किसके द्वारा बनवाई गई है? तो वो द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर्वप्रथम स्तूप शब्द कहाँ पर मिलता है, मतलब कहाँ पर लिखा गया सर्वप्रथम स्तूप के बारे में? तो ये लिखा गया है ऋग्वेद में। ऋग्वेद में ही सबसे पहले इसका वर्णन हुआ है। इसके अतिरिक्त और भी जगह हुआ है, बट सबसे पहला जो कहेंगे हम तो वो ऋग्वेद में हुआ है। इसके अलावा अथर्ववेद, वाजसनेयी संहिता, तैत्तिरीय ब्राह्मण संहिता, पंचविश ब्राह्मण आदि में भी इसके संबंध में जानकारी मिलती है। और इसका जो शाब्दिक अर्थ होता है वो होता है किसी वस्तु का ढेर, स्तूप मतलब ये होता है। अब बौद्धों की श्रद्धा और उपासना के प्रमुख केंद्र जो स्तूप होते हैं उनको चार भागों में विभाजित किया जाता है। पहला भाग है शारीरिक स्तूप, फिर है परिभौगिक स्तूप, फिर है उद्देशिका स्तूप और फिर है पूजार्थक स्तूप। अब अगर हम बोलें कि ऐसे स्तूप स्थल जिनका संबंध भगवान बुद्ध की जीवन की किसी भी घटना से नहीं है, तो सबसे फेमस जो सांची स्तूप है वहाँ पे भगवान बुद्ध की कोई भी घटना वहाँ से संबंधित नहीं है, आ, क्योंकि बोध गया में उन्हें जो है बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति हुई थी, सारनाथ में धर्मचक्र परिवर्तन हुआ था, कुशीनगर में वहाँ पे मृत्यु हुई थी, बट सांची जो है वहाँ पे कोई भी विशेष घटना नहीं हुई थी। अगर हम पूछें कि आ, सही से तैथिक क्रम के अनुसार स्तूपों को लगाइए, मतलब कि सबसे पहले कौन सा स्तूप बना उसके बाद कौन सा बना, तो यहाँ पे ये हम कह सकते हैं कि भरहुत और सांची जो दोनों स्तूप हैं इसकी स्थापना जो मौर्य शासक अशोक के शासनकाल में हुई। आ, इसके अलावा धमेख जो स्तूप है उसको भी अशोक के शासनकाल का ही माना जाता है। तो अमरावती का जो स्तूप है उसका निर्माण सातवाहन के समय में हुआ। तो अगर हम कहें भरहुत, सांची और धमेख तीन जो स्तूप हैं वो अशोक के काल में हुए, तो इसका कोई निर्माण काल अच्छे से नहीं पता है, तो इसका जो क्वेश्चन आएगा थोड़ा सा विवादास्पद होगा, जो कि U P P S C दो हज़ार चौदह में पूछा गया है, तो इस क्वेश्चन को हटा दिया गया था उस समय। तो अगर आप वैसे आए तो यहाँ भरहुत, सांची और धमेख पहले आएगा, सबसे लास्ट में अमरावती आएगा जो कि सातवाहन वंश द्वारा बनाया गया था। अब संसार अस्थिर और क्षणिक है, ये किसने कहा था? तो ये बौद्ध धर्म में कहा गया था, स्वयं बुद्ध ने ये चीज़ कही थी, इस सत्य का जो प्रतिपादन उन्होंने किया था। एशिया के ज्योति पुंज के रूप में किसे जाना जाता है? तो ये बहुत ही इजी क्वेश्चन है, गौतम बुद्ध को जाना जाता है, लाइट ऑफ एशिया कही जाती है। और इसके ऊपर एक बुक लिखी है एडविन अर्नाल्ड ने, लाइट ऑफ एशिया, ये काव्य पुस्तक है बुद्ध गौतम बुद्ध के ऊपर। नेक्स्ट है क्वेश्चन, जो सर एडविन अर्नाल्ड की पुस्तक है the light of Asia, ये किस पर आधारित है? तो ये आधारित है ललित विस्तार पर। ललित विस्तार एक बुक है, उसके ऊपर आधारित है और इसका प्रकाशन अठारह सौ उन्यासी में लंदन में किया गया था। अब बौद्ध धर्म के महायान और हीनयान संप्रदायों में सर्वाधिक मौलिक अंतर कौन सा है इसमें? तो देवी देवताओं की पूजा नहीं, मतलब कि महायान में पूजा यहाँ पर की जाती थी, या मौलिक जो अंतर था, क्योंकि हीनयान में बुद्ध को महापुरुष माना जाता था, बल्कि महायान में उन्हें देवता माना गया और उनकी पूजा की जाने लगी, तो यही वहाँ पर अंतर पाया गया। गौतम बुद्ध को एक देवता का स्थान किस राजा के युग में प्राप्त हुआ था? तो कनिष्क के युग में उन्हें देवता का स्थान प्राप्त हुआ था और जो कि महायान शाखा के अंतर्गत उन्हें देवता का स्थान दिया गया था। भारत में जिस मानव प्रतिमाओं को पूजा गया है वे हैं सबसे ज़्यादा बुद्ध की। सबसे पहले किसको पूजा गया था? तो यहाँ बुद्ध को पूजा गया है, प्रतिमाओं की यहाँ बात हो रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, <coughs> सॉरी, गांधार शैली की मूर्ति कला में बुद्ध के सारनाथ में हुए प्रथम धर्मोपदेश से संबंधित प्रवचन मुद्रा का नाम क्या है? तो वो है धर्मचक्र प्रवर्तन। नेक्स्ट है, बुद्ध की खड़ी जो प्रतिमा है वो किसके काल में बनाई गई थी? तो वो कुषाण काल में बनाई गई थी। कुषाण काल में ही गांधार और मथुरा कला शैली के तहत बुद्ध और बोधिसत्व की बहुसंख्यक प्रतिमाएं यहाँ पर बनाई गई थी। जो भूस्पर्श मुद्रा की सारनाथ बुद्ध की प्रतिमा है वो किससे संबंधित है? तो वो संबंधित है गुप्त काल से। जो लेटी हुई आपने देखी होगी ना ज़्यादातर, तो वो गुप्त काल से संबंधित है। नेक्स्ट है, सारनाथ की भूमि स्पर्श करती हुई, सेम वही क्वेश्चन, तो गुप्त काल से संबंधित है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देख लेते हैं, महायान बौद्ध धर्म में बोधिसत्व अवलोकितेश्वर को और किस अन्य नाम से जानते हैं? तो उसे पद्मपाणि भी कहा जाता है। इनका एक अन्य नाम है पद्मपाणि। हीनयान अवस्था का विशालतम एवं सर्वाधिक विकसित शैलकृत चैत्यगृह कहाँ पर स्थित है? तो ये कार्ले में स्थित है। आ, कार्ले में, जो कि महाराष्ट्र पुणे में मिलता है। नेक्स्ट, प्रथम शताब्दी ईस्वी में किस भारतीय बौद्ध भिक्षुक को चीन भेजा गया था? तो नागार्जुन, जो कि कनिष्क के दरबार में रहते थे, आ, उनको मार्टिन लूथर भी कहा जाता था। हेनसांग ने उसे संसार की चार मार्गदर्शक शक्तियों में से एक कहा है और उनकी जो बुक है, फेमस बुक, उनका उसका नाम है माध्यमिका माध्यमिक कारिका, और जिसमें सापेक्षता सिद्धांत को प्रस्तुत किया गया। और नागार्जुन को ही भारत का आइंस्टाइन भी कहा जाता है। और चीन की मान्यता के अनुसार नागार्जुन ने चीन की यात्रा कर वहाँ बौद्ध शिक्षा प्रदान की थी। तो नागार्जुन के बारे में सारे फैक्ट्स यहाँ पे ऑलमोस्ट क्लियर हो चुके हैं एक ही क्वेश्चन के अंदर। नेक्स्ट है, शून्य का शून्यता का सिद्धांत सर्वप्रथम प्रतिपादित करने वाला बौद्ध दार्शनिक कौन था? तो अभी हमने नागार्जुन की बात की थी, उन्हीं ने माध्यमिक कारिका नामक एक ग्रंथ की रचना की है जिसमें उन्होंने सापेक्षवाद का सिद्धांत और शून्यता का सिद्धांत पेश किया है। नागार्जुन किस बौद्ध संप्रदाय के थे? तो वो माध्यमिक संप्रदाय के थे। बौद्ध शिक्षा का प्रमुख केंद्र क्या था? तो वो था विक्रमशिला। वैसे तो बहुत सारे थे, तीन प्रमुख थे, नालंदा, बल्लभी और विक्रमशिला। तो ये ऑप्शन के हिसाब से आप लोग कर लेंगे। नेक्स्ट है, बल्लभी विश्वविद्यालय कहाँ पे स्थित था? तो ये बल्लभी गुजरात में स्थित है। नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना कौन से युग में हुई थी, किसके काल में हुई थी? तो ये गुप्त काल में नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना, जो कि दक्षिण बिहार में राजगिरी में स्थित है, वहाँ पर हुई थी। और ये पाँचवीं शताब्दी के मध्य में हुई थी। और कुमारगुप्त वन ने सर्वप्रथम नालंदा बौद्ध विहार को दान दिया था। नालंदा विश्वविद्यालय के संस्थापक कौन थे अगर ये पूछा जाए तो अभी कुमारगुप्त वन, जो कि गुप्त शासक थे एक महान, उनके काल में किया गया था। नालंदा विश्वविद्यालय किस लिए विश्व प्रसिद्ध है? तो ये बौद्ध धर्म दर्शन के लिए विश्व प्रसिद्ध है। नव नालंदा महाविहार किसके लिए विख्यात है? तो पाली अनुसंधान संस्थान यहाँ पर है, जो कि बिहार सरकार ने नाइनटीन फिफ्टी वन में नालंदा में स्थापित किया था। यहाँ पर श्रीलंका, जापान, कोरिया, तिब्बत, भूटान आदि देशों से पाली और बौद्ध अध्ययन का अनुसंधान हेतु विद्यार्थी आते रहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करें तो कौन सी बात बौद्ध और जैन दोनों में समान है? तो दोनों में आत्मदमन का सिद्धांत समान है यहाँ पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बौद्ध और जैन दोनों ही किस ऐसा कौन सी चीज़ है जिसमें दोनों एक ही सेम सेम थे, मतलब विश्वास करते थे? तो ये था कर्म और पुनर्जन्म के सिद्धांत सही है, मतलब कि दोनों ही कर्म और पुनर्जन्म को मानते थे। दोनों वैदिक कर्मकांडों और वेदों की अपुरुषता को भी को समान रूप से इन दोनों ने विरोध किया था। अहिंसा और सदाचार पे इन्होंने बल दिया था और ये कर्मवाद, पुनर्जन्म और मोक्ष में विश्वास रखते थे। बट ये मृत्यु के पश्चात मोक्ष संभव है, ये दोनों में समान नहीं था बिल्कुल भी। स्त्री पुरुष दोनों ही मोक्ष प्राप्त कर सकते हैं, तो इन दोनों में मतभेद था, बौद्ध और जैन दोनों में ही। और जीवन के मध्यम मार्ग सर्वश्रेष्ठ हैं, तो ये बौद्ध धर्म ने कहा था, जैन धर्म इसके विरोध में था।
नेक्स्ट हम बात करेंगे क्वेश्चन की, तो आ, कुछ शैलकृत बौद्ध गुफाओं को चैत्य कहते हैं जबकि अन्य को विहार कहते हैं, तो दोनों में क्या अंतर है? तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। तो ये चैत्य जो होता है वो पूजा का स्थल होता है, जबकि विहार जो होता है वो बौद्ध भिक्षुओं का निवास स्थल होता है। तो चैत्य जहाँ पर पूजा की जाती है और विहार जहाँ बौद्ध भिक्षुओं का निवास होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सुल्तानी युग में वेदों की कौन सी शाखा सबसे प्रभावशाली थी? तो ये थी ब्रजयान शाखा। ब्रजयान शाखा मध्यकाल में सबसे प्रभावशाली शाखा थी। इसका जो सर्वाधिक विकास हुआ था वो आठवीं सदी में हुआ था और इसके सिद्धांत मंजूश्री मूलकल्प तथा गुहा समाज नामक ग्रंथ में मिलते हैं। तो बौद्ध धर्म यहाँ पर आपका कंप्लीट होता है। नेक्स्ट लेक्चर में जैसा कि आप शेड्यूल में देख सकते हैं, हम जैन धर्म के बारे में बात करेंगे और ऐसे ही सारे टॉपिक ऑलरेडी कम आने वाले टाइम में कंप्लीट होते रहेंगे। इसके अलावा जो मेंस के लेक्चर M P P S C और U P P S C के चल रहे हैं वो शेड्यूल के अकॉर्डिंग चलते रहेंगे और इसमें कुछ एड ऑन भी हो सकता है जैसे जैसे वीडियोस या पीपीटीज़ कंप्लीट होती जाएंगी। और आपको पीडीएफ भी टेलीग्राम चैनल पे एज it is मिलता रहेगा, तो उसे ज्वाइन करना ना भूलें। जो व्यूअर्स पहली बार देख रहे हैं प्लीज़ सब्सक्राइब करें अगर आपको कंटेंट में कुछ अच्छा लगता है, समझ में आता है, और आपको मेंस के लेक्चर बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होने वाले हैं हमारे चैनल के लिए। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you, thanks for watching success manch.